Hello everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं Microsoft Recruitment दो हज़ार बाईस के बारे में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी मैं प्रेजेंट में माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ। यहाँ पे मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टोटल एक हज़ार चार सौ पैंसठ वैकेंसी यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के लिए निकली हुई है, जिसके लिए मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को मिलेगी। वैसे आप सभी को बता दें कि हम जो आपको जानकारी देते थे वो अपनी वेबसाइट के थ्रू देते थे, जिससे कि इजी टू अंडरस्टैंड हो जाए, जिससे कि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो और हमें समझाने में कोई दिक्कत ना हो। फिर भी यहाँ पे आपको डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाके आया हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को डाउट होता था कि कहीं जो वैकेंसी मैं आपको बता रहा हूँ वो फेक तो नहीं है, कहीं कोई फ्रॉड तो नहीं है। तो इसी वजह से आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी मैं प्रेजेंट में ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ और आप सभी को कंप्लीट बताऊंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें तो बैंगलोर में आपकी छह सौ चौवालीस वैकेंसी निकली हुई है। हैदराबाद की बात करें तो सात सौ तिरसठ वैकेंसी है एंड गुड़गांव में बात करें तो पच्चीस वैकेंसी है एंड the Mumbai में आपकी जो वैकेंसी है तैंतीस यहाँ पे वैकेंसी है। टोटल अगर हम बात करें तो एक हज़ार चार सौ पैंसठ टोटल आपकी यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है। इसके लिए अप्लाई कैसे करना है वो आप सभी को कंप्लीट प्रोसेस बता देते हैं, जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो और आप बहुत ही ईजी तरीके से इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएं। सबसे पहले आपको अपना गूगल ब्राउजर ओपन करना है, चाहे आप अपना मोबाइल यूज कर रहे हो या डेस्कटॉप लैपटॉप जो भी आप यूज कर रहे हो। इसमें आपको टाइप करना है study for dreams dot in, जो कि वेबसाइट आपको दिख रही है। सिंपल इसे आपको सर्च कर देना। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर आपको एक पेज मिलता है स्टडी फॉर Dreams होम। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद, और ये सारी चीज़ें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ ताकि इजी हो जाए आपके लिए वहाँ पे पहुँचना और डायरेक्ट आप इसके लिए अप्लाई कर पाएँ। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है Microsoft Recruitment दो हज़ार बाईस। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें, वैकेंसी कोई हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं होती। वैकेंसी जो होती है वो माइक्रोसॉफ्ट पे अगर वैकेंसी निकली है तो वहीं से आपको अप्लाई करना होता है। बस डायरेक्ट यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, वहीं पहुँच जाते हैं, बहुत ज़्यादा स्टेप को फॉलो नहीं करना पड़ता। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जो भी एड वगैरह है आपको हटा देना है और नीचे आपको स्क्रॉल करना है। और यहाँ पे जो इसकी पूरी इंफॉर्मेशन है वैकेंसी से रिलेटेड, जैसे कि अच्छी बात यह है कि यहाँ पे पूरी आपको डिटेल्स दी हुई है, जैसे कि एक हज़ार चार सौ पैंसठ आपकी वैकेंसी है, वैकेंसी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि नेम ऑफ पोस्ट की अगर मैं बात करूँ तो I T department में, सेल्स डिपार्टमेंट में, अकाउंट्समैन, मैनेजमेंट में आपकी ये वैकेंसी निकली हुई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे एज लिमिट के बारे में। तो एज लिमिट के बारे में यहाँ पे आप सभी को दिया गया है। अगर एज लिमिट के बारे में अगर आपको बताएं तो अट्ठारह से पैंतालीस साल अगर किसी की एज है तो वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकता है। क्वालिफिकेशन आप सभी को बताया गया कि मिनिमम आपकी जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो ग्रेजुएट होनी चाहिए और उसके अगर आपके इक्विवेलेंट अगर आपके पास कोई डिग्री या डिप्लोमा है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट जॉब लोकेशन की अगर हम बात करें तो चार जगह इसके ऑफिस हैं, आप सभी को पता ही होगा, बैंगलोर, हैदराबाद, गुड़गांव एंड मुंबई। इसी जगह पर आपकी पोस्टिंग रहेगी। और अगर पे स्केल की बात करें तो स्टार्टिंग में आपको approx forty five thousand per month salary यहाँ पे दी जाती है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका इंटरव्यू एंड डॉक्यूमेंटेशन होता है। माइक्रोसॉफ्ट एप्लीकेशन फीस की अगर मैं बात करूं तो कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं देनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
ऑल ओवर इंडिया से मेल फीमेल बोथ कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई करना होता है। और यहाँ पे बारह मई से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि दस जुलाई दो हज़ार बाईस तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। इंटरव्यू की डेट आपको आपके मेल में ही डिसाइड होगी कि इंटरव्यू डेट कौन सी होगी, कौन से लोकेशन पे आपका इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा। नीचे आपको दो लिंक मिलती हैं, ऑनलाइन अप्लाई की और डाउनलोड नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि आप माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल रिक्रूटमेंट वाली वेबसाइट पर चले जाते हैं। तो यहाँ पे फाइंड जॉब का आपके पास ऑप्शन आता है, लेकिन यहाँ से अगर आप जॉब फाइंड करेंगे तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, इसलिए आपको नीचे इसे स्क्रॉल डाउन करना है। और नीचे आप देखेंगे यहाँ दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, explore student opportunities and the explore career opportunities. तो यहाँ पे आपको सेकंड वाले ऑप्शन को चूज करना है, कैरियर अपॉर्चुनिटीज पे। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक प्रोफेशन मिलता है, एक आपको लोकेशंस मिलती है। तो हमें लोकेशंस के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमें इंडिया में जॉब चाहिए, तो आपको लोकेशंस पे यहाँ पे क्लिक करना है, जिससे कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जितनी आपकी जॉब हो उसके लोकेशंस के अकॉर्डिंग हम अपने इंडिया में चूज कर पाएँ। जैसे कि इंडिया यहाँ पे ऑप्शन मिल गया, तो सिंपल आपको इंडिया पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंगलोर, हैदराबाद, गुड़गांव एंड मुंबई में वैकेंसी निकली हुई है। तो आप जहाँ पे भी अप्लाई करना चाहते हैं, जो भी लोकेशन पे आपको वैकेंसी के लिए अप्लाई करना है आप कर सकते हैं। जैसे कि गुड़गांव पे अगर आप करना चाहते हैं तो सिंपल आप गुड़गांव वाला ओपन करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो वैकेंसी दी गई है उन वैकेंसी की डिटेल्स यहाँ पे आप सभी को मिल जाएगी। जैसे कि डिजिटल सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की अगर बात करें, मॉडर्न वर्क गुड़गांव, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे जो पोस्ट किया गया बारह मई दो हज़ार बाईस को किया गया, यानी लेटेस्ट ये वैकेंसी आप सभी की देख सकते हैं। दस मई को किया गया, बारह मई को किया गया है, छह मई को किया गया है। सभी वैकेंसी आपके लिए लेटेस्ट यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो सिंपल आपको क्लिक करना है डिजिटल सेल्स रिप्रेजेंटेटिव पे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद क्या होता है कि आप अगले पेज पे चले जाते हैं इसके अप्लाई करने वाले पे। तो यहाँ पे जो इसकी पूरी डिटेल्स हैं वो यहाँ पे आप सभी को बताई गई हैं, आप इसके बारे में रीड आउट कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन वगैरह जो भी है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज वगैरह उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स दी जाती हैं। जैसे क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पे मिलती है। तो ईजी तरीके से आप इसे रीड आउट कर सकते हैं। नीचे आपको अप्लाई now का भी ऑप्शन मिलता है और ऊपर भी आपको मिलता है, तो जहाँ से चाहें आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर वाला जो ऑप्शन है नीचे कहीं से भी आप करें तो अप्लाई now पे आपको सिंपल इस पर क्लिक करना होगा। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आगे आ जाते हैं। और अगर यहाँ पे इन फ्यूचर अगर कभी आपने अपनी आईडी क्रिएट की हुई है तो लॉगिन करना होता है, अगर नहीं की हुई है तो यहाँ पे आपको साइन अप करना पड़ेगा। इसके लिए मैं साइन इन विद गूगल करता हूँ, तो sign sign in with Google जाता हूँ, तो अपने अकाउंट के साथ इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के तुरंत बाद मैंने कोई भी अपनी आईडी सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के तुरंत बाद यहाँ पे मेरी क्रिएट प्रोफाइल के लिए कुछ नाम वगैरह डिटेल्स यहाँ पे देता है और उसके बाद यहाँ पे कंट्री पूछता है, तो जो भी आपकी कंट्री है उसे सेलेक्ट करेंगे एंड उसके बाद आप क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप आएंगे, यहाँ पे मेरा लॉगिन हो चुका है। जैसे ही मैं साइन इन विद गूगल किया था उसके तुरंत बाद मेरा यहाँ पे लॉगिन हो गया। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी वैकेंसी पे हम दोबारा से यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे अप्लाई now पे आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के तुरंत बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे थोड़ा सा हो सकता है कि अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पे इसके बाद आप देखेंगे डिजिटल सेल्स रिप्रेजेंटेटिव मॉडर्न वर्क के लिए यहाँ पे कैंसिल और कंटिन्यू विद एप्लीकेशन यहाँ पे लिखा आ रहा है। तो यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, कंटिन्यू विद आपको कर देना। तो यहाँ पे जैसे ही आप करेंगे तो इसके बाद कुछ डिटेल्स आपसे ली जाती हैं। तो जैसे कि आपका अपना जो रिज्यूम हो गया वो यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद फर्स्ट नेम और जो आपका लास्ट नेम वगैरह होगा और जो आपकी पर्सनल डिटेल्स होंगी वो यहाँ पे आपसे पूछी जाती हैं। आपकी कोई सोशल साइट्स वगैरह हो उसकी डिटेल्स यहाँ पे मांगी जाती हैं। कंपनी नेम, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है और जॉब के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है तो स्कूल हो गया, कंट्री रीजन वगैरह हो गया, ये पूरी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करनी होती हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू विद एप्लीकेशन करना होता है और इसे as a part of the online application process इसे आप फॉलो करते हुए कंटिन्यू विद एप्लीकेशन करेंगे तो आपका जो फॉर्म होगा वो यहाँ पे सबमिट हो जाता है। तो पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया। इसके बाद कोई भी आपका स्टेप नहीं होता, आपसे केवल बेसिक डिटेल्स यहाँ पे पूछी जाती हैं और जो आपके स्टेप आते हैं वो आपको फॉलो करने होते हैं और उन्हीं स्टेप को अगर आप फॉलो करेंगे तो कोई भी अमाउंट वगैरह पे करने की भी आपको यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती और बहुत ही ईजी तरीके से आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। I hope video आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिलता रहे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद। कंप्लीट प्रोसेस मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया।
जय भारत।
इसके बाद कोई भी आपका स्टेप नहीं होता, आपसे केवल बेसिक डिटेल्स यहाँ पे पूछी जाती हैं और जो आपके स्टेप आते हैं वो आपको फॉलो करने होते हैं और उन्हीं स्टेप को अगर आप फॉलो करेंगे तो कोई भी अमाउंट वगैरह पे करने की भी आपको यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती और बहुत ही ईजी तरीके से आप इस वैकेंसी।